और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना है mango shake, जो बनाना भी बहुत ईजी, झटपट बनने वाली रेसिपी, थोड़ी सामग्री के द्वारा बन जाती है। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिल के बना लेते हैं। एक हमने पूरी तरह से पका हुआ आम लिया है। आम के द्वारा, इसी आम के द्वारा mango shake हम बनाएंगे। साथ ही साथ 300 सौ एम एल हमने दूध लिया है, जिसमें पानी का उपयोग हम नहीं कर रहे हैं। बादाम लिया है हमने, बादाम का छल्ला हमने काट लिया, इसका लिंक पहले हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। दो TABLESPOON चीनी है तथा तीन TABLESPOON हमने मलाई लिया है। सबसे पहले चाकू की सहायता से आम को छील के हम तैयार कर लेते हैं। इस आम को पहले ही हमने धुल के साफ़ करके रख लिया था। अब इसको हम छील लेते हैं। इस तरह हमने पूरे आम को छील के तैयार करना है। देखिए कितना बढ़िया इसका आम का कलर है। ये देखिए आम इस तरह हमने पूरे आम को छील के तैयार कर लिया है। अब इसके हमने छोटे टुकड़े काट लेना है। चाकू की सहायता से इसमें लंबी फाँक लगाते हैं। उसके बाद इसको इस तरह से करके हमने इसको छोटे टुकड़े काट के तैयार कर लिए। इसी तरह हमने पूरे आम को काट के तैयार कर लेना है। आम को हमने छोटे टुकड़े में काट के तैयार करके रख लिया। देखिए आम तैयार हो गया। अब हम एक मिक्सी का जार ले लेते हैं जिसके अंदर हम mango shake बनाएंगे। और ये हमने मिक्सी का एक जार ले लिया, इसके अंदर सारे आम को हम डाल देते हैं। आम का कलर देख के लग रहा है कितना बढ़िया mango shake बन के तैयार होगा। अब इसके अंदर दो TABLESPOON हमने चीनी डाल देना। मीठा आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही साथ साथ जो हमने तीन TABLESPOON फ्रेश मलाई ली, घर की मलाई है, इसको भी इसी के अंदर हम डाल देते हैं। अब इसके अंदर पूरे दूध को हमने मिला देना है, क्योंकि आज का mango shake केवल दूध के द्वारा ही बन के तैयार होगा। अब इसको हमने ढक्कन लगा के इसको तैयार करके रख लेना है। और ये देखिए कितना बढ़िया ये बन के तैयार हो गया। ये देखिए mango shake बन के तैयार हो गया। अगर आप पतला पीना पसंद करते हैं तो इसमें थोड़ा सा पानी मिला लीजिए। इस तरह इसके अंदर हमने पाँच से छः ICE CUBE डाल दिए, क्योंकि ठंडा ठंडा mango shake बहुत अच्छा लगता है। दोबारा से इसको हम चला लेते हैं और ये देखिए बिल्कुल ठंडा mango shake बन के तैयार हो गया। बाद में आइस डालने से और ठीक हो जाता है। अब इसको हमने ग्लास के अंदर निकाल लेना है। इस तरह देखिए दो बड़ी ग्लास भर के mango shake तैयार हो गया। आप अपने घर, परिवार, बच्चों तथा अपनों के लिए प्यार से कोई भी चीज़ बनाते हो उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। यकीन मानिए दोस्तों, अगर इस तरह से आप बनाएंगे ज़रूर mango shake पसंद आएगा। थोड़ा सा mango shake बच गया है जिसको हमने दूसरी तरह से कर दिया है। एक हमने छोटी सी ग्लास ले ली है जिसके अंदर हमने रूह अफ़ज़ा डाल के चारों तरफ से अंदर से इसको कोट कर दिया, अंदर की तरफ से इसको कोट किया है। अब इसके अंदर हम mango shake डाल देते हैं। जो बचा हुआ mango shake है इसके अंदर डाल देते हैं। छोटे बच्चों को स्पेशली ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है।
देखिए, तीन ग्लास mango shake बन के तैयार हो गया। दो बड़ी तथा एक छोटी गार्निशिंग में आप जो भी पसंद करते हो उसके हिसाब से आप इसमें गार्निशिंग कर लीजिए। अगर रूह अफ़ज़ा आप ऊपर से डाल के पीना पसंद करते हो तो उस तरह कर लीजिए। और इसके ऊपर हमने थोड़ा सा आम, थोड़ी सी मलाई तथा थोड़ा सा बादाम के छल्ले डाल दिए हैं। इस तरह हमारा mango shake बन के तैयार हो गया। आप अपने दोस्तों, मित्रों, यारों तथा अपनों के साथ इसको शेयर करिएगा। और रेसिपी अच्छी लगी दोस्तों तो ज़रूर इसे लाइक करिएगा। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों इसको सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलना और मुझे कमेंट करके बताना कि इस तरह आपने बनाया था तो कैसा बना। आप अपने घर में हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए, पीजिए, फ्रेश बनाइए। आप प्यार से कोई भी चीज़ बनाते हो उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं अपनी नई वीडियो के साथ। shweta paak kala. बाय दोस्तों एंड टेक केयर।